सच्छ्यकाल तुसी वेखरे हो सब सिंदू ते मेहा साक्षी पाठक अज जसी जानांगे शहीदा दे सर्ताज श्री गुरु अर्जन देवजी देवारे विशवपद्दर ते पारत नुएक जीहे राश्टर दा दर्जा प्राप्त है जिस विच अनेक प्रकार दियां सामाजेक आर्थेक ते तार्मिक पिंतावा होंदे बावजूद भी एतों दे लोकां विच आपसी सहर्दतादी पावना कुट कोट के परी होई है एस तार्मिक सेहन शीलतानों समय समय बाहरी ताकता ने जखमी कीता एना ताकता विच सबतो वदेरे जालम विदेशी हमलावर सी जिनाने लंबा समा पारतों पर राज कीता अपने राज काल दोरान मुगल द्वारा पारती जनता उपर टाए गए जुल्मा ते अमानवी कारणाम्या दी कहानी बड़ी लंबी है दुनिया विच शायद ही किसे होर कौम जा राष्टर देते हास विच अजीहे जुल्मा दी मिसाल मिले जदो इसलाम पारत विच प्रवेश कारदा है ता जीडे कभीले पहला इत्थे आए उक ठोर सुबा करके अत्याचारी सन अते लुट दी मुहीम नू जिहाद दा ना दिन दे सन एह जहाद विच एक हिसा तार्मिक जहादियां दा होंदा सी उना इस जिहाद राही खलीफे तो सुल्तान दा दर्जा हासल करना होंदा सी इसले सुल्तान बनन दी ख्वाईश रखन वाले हमलावरा ले एह लुट जहाद दा एक पड़ा होंदा सी मुगला ध्वारा पार्थियां उपर कीते जुल्मा दी लम्मी दास्तान दा हवाला इतिहास, साहित अते कुर्बानी विच थां-थां मिलदा है डॉक्टर जोज सिंग एम्मे मिकालिफ दे हवाले ना लिखदा है मुहम्मत कौरी ने प्रित्वीरा चोहान नू हरा के अजमेर ते दिल्ली ते कबजा कार लिया सी अते इसने हजारा ही लोका नू मौद दे काट उतार्या अते अनेका ही लोका नू ए अपने नाल गुलाम बना के ले गया सी बनारस दे राजे नू जितन तो बाद उसने हिंदूआ दा कतले आम हजारा लोका नू मार के कीता अते इस कतले आम विच और ता आते बच्चे ही बच्चे सन जिना नू गुलाम बना के ले जाया गया सी मेकालिफ अग्गे लिखदा है कि मुहम्मद बक्तियार खिलजी ने जोदो बिहार नू जित्तिया उसने नालंदा दी बेश कींती लाइब्रेरी नू ता साड़या ही नाल ही नाल इक लख ब्रामना नू भी मार दित्ता अग्गे जाके डॉक्टर जोज सिंग हसन निजाम ए नैशपूरी दी पुस्तक ता जुल्मों सर्द्यादार ते लिखदा है जोदो गुलाम बादशा कुतबुदीन एबक ने मेरट नू जित्तिया ता उसने बहुत सारे तार्मिक स्थाना नू टाके उना दी थांते मसीत खडियां कर दितियां एहो ही हाल अलीगर्ड आदी शहरा विच कीता गया इसे तरह अल्लावदीन खिलजी द्वारा पारत दी हिंदू जनता उते कीते जुल्मा दी दास्तान बड़ी दर्दनाख है एतिहास विच इस गालदा जिकर आउंदा है कि किस तरह छोटे-छोटे गुनाहा लई हिंदूआनों सकत सजावा दितियां जान दियां सन अफरीकी यात्री इबन बतूता अपनी यात्रा संस्मर्णा विच मुगल बाद्शा तुगलक दे पारत दे हिंदूआं उते कीते जुल्मा दा ब्यान करता है अमीर खुसरो अपनी पुस्तक त्वारीक अ बाबर दी करूरता दी सब्तो पुक्ता मिसाल गुरु ग्रंद साहिब विच गुरु नानक रचित बाबरवानी विच दर्च है गुरु नानक बाबर दे फौजी हमलेनू पाप की जंज अते अपने समकाली निर्दय राजेनू शीह केंदे सन मुगला द्वारा कीते जुल गुरु रामदास अते माता बिब्बी पानी दी कुखो होया। अपने नाना गुरु अमर दास जीतों आप जीनू बचपन विच दोहता बाणी का बोहता दावर प्राप्त होया। अपने आसंतों उठके पांज पैसे अते नारियल हात विच लेके श्री अर्जन दियां तिन प्रदखना लेया। उना आगे मथाटे क्या तै श्री अर्जन नू श्री गुरु अर्जन देव बना दता। बाबा बुड़ा जी ने गुर्याई दे योग गुरु अर्जन देव जी गुर्याई दा टिका लाके संगत वलों श्री गुरु राम दाश जी दे फैसले दे मौरला दिती। अमृत सर एक दो दिन रेंट तो बाद गुरु राम दाश जी गोईंदवाल आ गए। अरम दी पक्की रवायत बढ़ गई। गुरु अर्जन देव जी ने हर्मंदर साब दिव सारी करवाके सिखानों एक केंद्रे तार्मिक स्थान प्रदान कीता। इस तो लावा आपने कई नवे नगर वसाये जिना विच तरंतारन छेरटा, हर्गोबिंदपुरा, करतारपुर साहब, प्रमुक्षन। आप जी ने समाजिक पलाई दे अनेका कारज कीते। जिना विच कुष्ट रोगियां लई दवा खाना खोलना, पिंडा विच खुआँ दा निर्माना दी जिकर योग हैन। आपने 1588 इसवी विच अम्रिचसर विखे संतोक सरतल दी खुदाई कराई। अम्रिचसर विखे दरबार साब दे सुरोवर नू संपूरन कराया आते इसवीच हरमंदर साब दी नी रखी। तारमिक सहर्दता दा सबूत दिन देयां हरमंदर साब दी नी मुसलमान फकीर साईमिया मीर कोलों रखवाई। अते इस वर्ण मंदर दे चार दिशावावल चार दर्वजे राखके इस पावन स्थान नू सबतर माँ जातां ते फिरक्याँ दे लोकां ले खोल देता। गुरु अर्जन देब जी पंजाबी, हिंदी, संस्कृत ते फार्सी पाशा दे विद्धुबान सन। इना तो इलावा आप कई उप्पाशावा देवी ज्याता सन। वेदा, शास्त्रा नोवी आपने कोख्या पडचोले आसी। गुरु अर्जन देब जी गुर्मत काव तारादे सिर्मोर शायरहन। उना दी साहे तक प्रतिबा बहु पक्खी है। आओ हुन जान्द्या श्री गुरु अर्जन देव जी नू संपादक वज्जों। काफी कालणा कालणी पई। गुरु जी ने गोइंदवाल जाके बाबा मोहन पासो पोथियां ले आ दिया। गुरु अंगत देव जी दे वड़े सपूतर बाबा दातु जी पासो बाणी लणी गुरु साहिब दी इस पवित्तर अदर्श दी पूर्ती लई दिली श्रदा, प्रेम ते तीबर बहबलता दा एहसास कराउंदा है। इस ग्रंत विच बारवी शिताबदी तो लेके सतारवी शिताबदी तक दे प्रमुख तरम प्रवर्त का दिरचना नू शामिल कीता गया है। ता पता चलदा है कि एह एक जीही टेक्स्ट है जिसने अपने वेले दे मनुख दे मन विच हर किसम दे, दमन अते शोशन दे खिलाफ जुजन लेई नेतिक मनोबल पैदा कीता। गुरु अर्जन देवजी पास काव प्रतिबा राग विद्या दी डूंगी सूज, काव शास्त दी विशाल जानकारी अते एक निश्चत संपाद की व्योंत सी। इस ग्रंद विच गुरु साहब ने अपनी चंगी संपाद की सूज दा सबूत दिन देया, समुची बाणी नू रागा अनुसार वियोंतिया। गुरु अर्जन देव जी द्वारा कीती गई आद ग्रंदी संपादना, पार्ति शास्तरी रागा अते सनातनी संगीत परंपरा दी द्रिष्टी तों बड़ी महत्व पूरण है। पहला शब्दाउं देहन, फिर अश्टपदियां, छंत, लम्या कवितावां अते अंत विच पक्ता दी बाणी अते फुटकल रचनावां। हर एक राग विच अगो करा आते तुनिया दी वंड है। बाणी कारा दी बाणी नू वक्रियाउन ले गुरु साहबान विच मल्ला पहला दूज्जा ती जाद वर्ते गए हन। हर एक राग विच गुरु नानक दी बाणी सब्तों पहला है। फिर गुरु अंगद, गुरु अमर्दास, गुरु रामदास, गुरु अर्जन देव जी ते गुरु तेक बहादर जी दी बाणी शामल है। इस तो बाद पक्ता दिया रचनावां आउं दिया हन। जित्ते लेखक दा नान नहीं, उते अंकाद यादार ते पता चलदा है कि रचना किसे होर दी शुरू हो गई है। गुरु गरंथ साब विच इकत्ती राग रागनिया दा प्रयोग होया मिलदा है। सब्तुवद रागां विच बाणी गुरु अर्जन देव जी ने लिखी। इस गरंथ विच उना रागानू बहुती था नहीं दित्ती गई जो अती खुशी याती गमी दे राग हन। जिवे हंडोल जा दीपक राग। इस गरंथ विच जिना काव पेदनादी वर्तो होई है। उना विच बार्मा, आर्ती, कोडियां, अलाउनियां, सत्वारा, चंद, पौडी, काफी, पैंती अखरी शब्द, आदी प्रमुखन। आओ उन्गाल कर दियां, शिरी गुरु अर्जन देव जी दी शहादत देवारे, जो कि इस से के तेहास दी एक मेद्वपूर्ण कटना है, जिसने हिंदुस्तान विच एक विलखन शहीदी परंपरानू जनम दिता, जेडी अगों गुरु तेक बहादुर दी शहादत तो ह हुन दी है, दसम पाच्छा दे चार साहिबजाद्यां दे बाद विच सिख राजदी स्थापना तक अने एक सिंगा सिंगनियां दी विलखन शहादत दा अधार बन दी है, गुरु अर्जन देव जी दा जीवन उन्हा दे काम अतिश शहादत गुरु नानक वल्लो दर्शा अधर्शा दी पूरन मिसाल है, मानवता दे उच अधर्शा दे मानवी मुला दी रख्या ले, किसे सिख दी एक पहली शादत सी, इसलिए उन्हा नू शहीदा दे सर्ताज किया जान्दा है